नमस्कार, जीसीटी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं MUKESH BHAKAR आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। तो लास्ट क्लास से अपनी थी भाज्यता वाली DIVISIBILITY, उसके बारे में हमने अध्ययन किया और कुछ क्वेश्चंस है वो हल किए। तो आज भी हम वही टॉपिक लेके चल रहे हैं, कुछ क्वेश्चंस रह गए थे वो क्वेश्चंस आज हम करेंगे। तो करते हैं अपनी क्लास स्टार्ट। अब हमारे पास में क्वेश्चन है, यदि m n धनात्मक पूर्णांक है तो दिखलाइए m प्लस वन का फैक्टोरियल m का फैक्टोरियल n का फैक्टोरियल से भाज्य है। तो सबसे पहले हमारे पास में क्या दिया हुआ भाई, क्या दिया हुआ है, m n धनात्मक पूर्णांक है तो दर्शाइए कि m प्लस एन का फैक्टोरियल, यानी कि हमारे पास में जो दिया हुआ है वो क्या है, m प्लस एन का फैक्टोरियल। यही तो हमें सिद्ध करना है, m प्लस एन का फैक्टोरियल m के फैक्टोरियल और n के फैक्टोरियल से विभाज्य है। ये चीज अपने को दर्शानी है, ये चीज अपने को बतानी है। क्लियर है इतनी? यदि ये क्लियर है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको खोलेंगे, m प्लस एन का फैक्टोरियल करेंगे। तो m प्लस एन का फैक्टोरियल क्या होता है, एक एक कर लो। अरे मैं इसको ये लिख सकता हूं ना, m प्लस सॉरी ये है m प्लस एन, तो वन और two dot three dot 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 m, m तक लिखूंगा। फिर m के बाद में क्या आएगा, m plus one, m plus plus two dot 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 m plus n upon factorial m n factorial n। क्या मैं इस रूप को इस रूप में लिख सकता हूं? कोई कंफ्यूजन नहीं है। कहां कंफ्यूजन है? एक से लेकर हम यहां पे संख्या है जो कहां तक लेके आ रहे हैं, m तक लेके आ रहे हैं, और m के बाद वाली संख्या क्या हो जाएगी, इसमें एक जुड़ जाएगा। यही तो होता है। अरे यदि मैं कहूं कि n संख्या होती है एक से n तक संख्या है, तो n के बाद वाली संख्या क्या आएगी, उसमें एक और जोड़ दो। तो यहां पे क्या है कि एक से मैं लेके m तक गया और m के बाद में जो आगे वाली संख्या होगी वो क्या होगी, m plus one, m plus two, m plus three, m plus five, m plus six, m plus seven, ऐसे रहेगी। और कहां तक चलेगी, m प्लस एन तक। ये चीज आपके दिमाग में आनी बहुत जरूरी है। यदि ये आपके दिमाग में आ गई नहीं तो क्वेश्चन तो यहीं पे कंप्लीट हो चुका है, अब आगे कुछ भी नहीं करना है। क्यों? क्योंकि अब देखना यहाँ पे एक दो तीन यहां तक m तक चल रहा है। M तक यदि संख्या चल रही है और वो भी क्रमागत संख्या है, क्रमागत पूर्णांकों का योग क्या होता है यहाँ पे, कहां तक चल रही है, m तक चल रही है, m तक चल रही है। तो यहां पे एक से लेकर m तक ये जो मान है वो कितना हो जाएगा भाई, फैक्टोरियल m। फैक्टोरियल m ही तो होगा, क्योंकि यहां पे संख्या अंतिम संख्या क्या है, m तक। कहां से चल रही है, एक से लेकर m तक। तो ये कितना हो जाएगा, फैक्टोरियल m। सेकंड वाला m plus one, m plus two, dot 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 m plus n upon factorial m n। Any confusion? इससे ये कट जाएगा, कट गया ना। तो अब हमारे पास में कितना रहा, m plus one, m plus two, dot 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 m plus n upon factorial n, यही रहा। इसमें अभी तो कोई कंफ्यूजन नहीं है, इसमें कंफ्यूजन नहीं है। तो अब यहां पे आप देखना, यहां क्या दिया हुआ है, m plus one, m plus two और dot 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 m plus n दिया हुआ है। इसके अकॉर्डिंग हम क्या बता सकते हैं कि n, n क्रमागत पूर्णांकों का गुणनफल अपॉन फैक्टोरियल n। क्या इसको मैं ये लिख सकता हूं? अरे लिख सकता हूं क्या? कहां तक चल रहा है, n तक चल रहा है। अंतिम पद क्या है इसमें, n है। तो जब ये मान होगा तो n क्रमागत पूर्णांकों का गुणनफल कितना हो जाएगा, यहां से यहां पर है m plus one, m plus two और कहां तक चल रहा है, m प्लस एन तक चल रहा है, यानी कि अंतिम संख्या हमारे पास में क्या है, n। अरे m प्लस एन ही तो है अंतिम संख्या, अरे वही तो है। तो यहां पे जो n क्रमागत पूर्णांकों का गुणनफल है क्या हो जाएगा हमारे पास में, कितना प्राप्त हो जाएगा, फैक्टोरियल n, यही तो होगा। और यहां पे क्या दिया हुआ है, इसका मान कितना हो जाएगा, फैक्टोरियल n अपॉन n। तो ये कितना हो गया, कट गया, तो कितना आ गया, एक पूर्णांक, यही मान आया। तो अब यहां पे आप लिखना चाहो तो ये n क्रमागत पूर्णांकों का गुणनफल है वो n का, जुकाम की संभावना लग रही है भाई आज, शायद एयर कंडीशन की वजह से भी हो सकती है। हाँ, तो यहाँ पे है। अब तो इसके अकॉर्डिंग हमने ये सिद्ध किया या नहीं हुआ, ये देखो m प्लस एन का फैक्टोरियल लिया और इसमें m का फैक्टोरियल और n का विभाजित हुआ या नहीं हुआ, इसमें पूरा भाग गया या नहीं गया। अरे हमने यही तो लिया था, यहां पे देखो आपने m प्लस एन का फैक्टोरियल लिया था और m का फैक्टोरियल का भाग दिया पहले, फिर n का फैक्टोरियल का भाग दिया, तो हमारे पास में पूरा पूरा भाग चला गया और हमारे पास प्राप्त कितना हुआ, एक पूर्णांक प्राप्त हुआ। एक बार भाग गया।
अरे टोटली भाग है वो चला गया ना, तो जब टोटली भाग चला जाता है तो यही तो हमें सिद्ध करना था कि यदि m व n धनात्मक पूर्णांक है तो दिखाइए कि m प्लस वन का फैक्टोरियल m प्लस m का फैक्टोरियल n का फैक्टोरियल से भाज्य है। और हमने यहां पे ये दर्शा दिया कि m प्लस एन का फैक्टोरियल अपॉन m का फैक्टोरियल n का फैक्टोरियल बराबर एक, चला गया भाग बराबर चला गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो प्रश्न भी कंप्लीट हो चुका है, बस इतना सा क्वेश्चन है, हो गया ना। अब देखो मैंने कहा ना कि ये जो टाइप के क्वेश्चन है ना, इस टाइप के क्वेश्चन बस आप तो थोड़ा सा दिमाग लगा लो कि अपने को करना क्या है, एक बार समझ लो। और हमें यह पता होना चाहिए कि इनके गुणनफल है वो हमें क्रमागत रूप में लेके आने हैं, और क्रमागत रूप में आ गए तो क्वेश्चन तो वहीं पे हल हो गया, कहां दिक्कत है? तो हो रहा है ना यहाँ पे। अरे हमने बस लिया जो मान लिया इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग लिया, एन तक क्रमागत संख्या है, हाँ वो जरूर आपको मैनेज करनी पड़ेगी, वो तो लेके आनी पड़ेगी। अब ऐसे नहीं कि भाई हमें तो क्रमागत रूप में दिया हुआ मिलना चाहिए, वैसा कोई नहीं देगा। खाना बनाया हुआ मिल रहा है, खाना आपको ये हाथ से ही खाना है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये है यदि n सम है तो सिद्ध कीजिए n, n plus one, n plus two चौबीस से विभाज्य है। ये क्वेश्चन है अपने पास में। तो भाई देखो, तो भाई यहां पे देखो हल लिख दिया, n सम है तो n बराबर ले लिया हमने कोई संख्या मान ली टू एम, n बराबर हमने एक कोई संख्या है जो कि टू एम मानी। तो अब क्या करेंगे, इस n की जगह क्या लिख देंगे हम, टू एम लिख दो बस। तो n है यहाँ पे तो ये हो जाएगा टू एम, ये हो जाएगा टू एम प्लस वन, ये हो गया two m plus two. Clear है इतना? अब यहां पे देखो ये संख्या थोड़ी कुछ ठीक नहीं लग रही मुझे, हाँ ठीक तो लग रही है, हमें यहाँ पे कोई सुंदरता नहीं दिखानी है, बस यहाँ पे है टू एम प्लस टू आ गया ना, तो कॉमन आ रही है इसमें से, तो कॉमन ले लो पहले, तो कॉमन ले लेंगे तो ये कितना हो जाएगा four m bracket two m plus one and m plus one, ठीक है इतना। अब यहाँ पे आप देखना कि ये four m bracket m plus one को तो ऐसे लिख दो, और इस टू एम को मैं क्या लिख सकता हूं भाई, यहाँ पे अपने को लेके आना है टू एम प्लस वन, इसके दो टुकड़े कर लेते हैं। तो दो टुकड़े हम क्या कर सकते हैं भाई, एक तो m प्लस टू कर दो प्लस एम टू एम हो गए माइनस वन। क्या मैं इसको इस रूप में लिख सकता हूं, एक तो ये हो जाएगा, एक ये हो जाएगा। देखो देखो इसको, क्या मैं टू एम प्लस वन को इस रूप में लिख सकता हूं? एक हमने जस्ट पहले क्वेश्चन किया था, ये जस्ट पहले तो नहीं, एक क्वेश्चन पहले भी किया था जो लास्ट लास्ट वीडियो में अपने, उसमें भी हमने इसी टाइप का किया था, एम प्लस टू एंड इसके दो टुकड़े कर दिए। तो इसके दो टुकड़े सही है कि पहले ये तो देखो कि क्या दोनों टुकड़े सही है। जब दोनों टुकड़े सही है तो इसको आगे हल करते हैं, क्या सही है। तो अब क्या कर सकते हैं हम, m प्लस टू है, एक है m plus m minus one, तो जब ये दो संख्या दी हुई है तो उन दोनों संख्याओं में हम क्या कर सकते हैं, इनका जो ये फोर एम वाला है फोर एम प्लस वन, वो दोनों संख्याओं में गुणा करा देते हैं। तो दोनों संख्याओं में जब गुणा कराएंगे तो ये कितना हो जाएगा, फोर एम एम प्लस वन, पहले तो एम प्लस टू से गुणा कराएंगे, फिर एम माइनस वन से, तो ये कितना हो गया four m m plus one m plus two plus ये कितना हो जाएगा four m m plus one m minus one. Clear है भाई इतना? ठीक है इतना। तो यहां पे आप देखो, इस फोर को तो पड़ा रहने दो, यहां पे m m plus one m plus two, second वाला क्या है four m m plus one m plus two plus ये क्या हो जाएगा, फोर तो पड़ा रहने दो, m minus one m and m plus one. तीन क्रमागत पूर्णांकों का गुणनफल तीन से विभाज्य है। क्या सही है? अरे m m plus one m plus two, second वाले में m माइनस वन, m में से एक कम है तो पहले आ गया, उसके बाद में m आएगा और उसके बाद में m प्लस वन आएगा। तो क्या ये दोनों रूप जो हमारे पास में दिए हुए हैं, ये रहा four m m plus one m plus two, second वाला m माइनस वन एम और m प्लस वन, क्या दोनों संख्याएं क्रमागत रूप में है? अरे क्रमागत है या नहीं है? एक के बाद एक दो तीन ऐसे करते हैं, तो क्या उस टाइप में है? M प्लस वन आ गया, m प्लस टू आ गया और इससे पहले ये m रहा, अकेला है, उसके बाद में एक जोड़ दिया, उसके बाद दो जोड़ दिया। ठीक उसी प्रकार यहाँ पे देखो एक माइनस कम किया हुआ है, फिर उसके बाद में इसमें एक जोड़ा, तो यहाँ पे कितना बच जाएगा m, और उसके बाद में m में एक जोड़ा तो m प्लस वन। दोनों संख्याएं हमारे पास में क्रमागत रूप में है, क्रमागत पूर्णांक है, और जब पूर्ण क्रमागत पूर्णांक रहेंगे तो उसका मान कितना होगा, फैक्टोरियल थ्री। तो मैं यहां पे कितना लिख सकता हूं, फोर तो है यहां पे, और इसका मान कितना हो जाएगा फैक्टोरियल थ्री।
अरे फैक्टोरियल थ्री होगा ना, फोर तो है ऑलरेडी, और ये हो जाएगा फैक्टोरियल थ्री और plus four dot factorial three, तो ये कितने हो गए सिक्स, सिक्स इंटू फोर कितने हो जाएंगे ट्वेंटी फोर, तो M twenty four plus M twenty four, तो कितने प्राप्त हो जाएंगे भाई? यही करना था क्या अपने को? N N plus one M plus two चौबीस से विभाज्य है, और ये चौबीस से विभाज्य हुआ या नहीं हुआ? फैक्टोरियल तीन का मान निकालना तो आता है ना आपको, तो उसको चार से गुणा कर दिया, कितने हो जाएंगे चौबीस हो गए, और यहां पे हमारे पास में ये जो मान है प्राप्त हो गया। इसके अकॉर्डिंग हम कह सकते हैं कि m जो यहाँ पे चौबीस का मान है वो इस संख्या ऊपर वाली संख्या से विभाज्य है, है या नहीं है? अरे हो गया विभाज्य, बस यही तो करना है अपने को। सारे क्वेश्चन में बस सेम ट्रिक लग रही है, सेम ट्रिक है, सेम तरीका है, बस आप तो क्वेश्चन करते रहो, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। अब ऐसे नहीं कि कई बच्चे ऐसे होते हैं जो कि क्या करते हैं कि एक क्वेश्चन समझ लिया उसके बाद में बैठ जाते हैं, ये क्वेश्चन मेरे को आ रहा है, देखते हैं उस क्वेश्चन को, हाँ ये भी आ रहा है मेरे को, ये भी आ रहा है। अरे बेटा जब उस क्वेश्चन को आप करोगे नहीं तो समझ में नहीं आने वाला है। मैथ्स रेगुलरिटी मांगती है, प्रैक्टिस मांगती है। यदि प्रैक्टिस नहीं है तो क्वेश्चन चाहिए बिल्कुल इजी है, आंसर हम भाग दे रहे हैं, गुणा कर रहे हैं तो भी नहीं आएंगे आंसर। वजह क्या है कि मैथ्स प्रैक्टिस मांगता है। साइंस सब्जेक्ट आपने लिया है तो उसमें आपने रेगुलरिटी नहीं रखी तो साइंस लेने का कोई औचित्य नहीं है, कोई मतलब नहीं है, क्योंकि साइंस में सारे क्वेश्चंस, सारे टॉपिक प्रैक्टिस मांगते हैं, रेगुलरिटी मांगते हैं। इसीलिए मैं बार बार बोलता हूं आपको कि जितने क्वेश्चन मैं यहां पे करवाता हूं उसके बाद में आप घर पे जाके, घर पे है फिर से एक बार रिवाइज किया करो, ताकि आपके ये क्वेश्चन पूरा क्लियर हो जाए। एक बार आप जस्ट ए टाइम जैसे कि मैंने पढ़ा दिया उसके बाद में आप जस्ट मिलाते हो ने तो भी वो क्वेश्चन फिर आप कभी नहीं भूलोगे। अब कुछ बच्चे क्या करते हैं कि अरे यार ये तो इजी है, ये तो एम प्लस टू किया, एम माइनस वन कर दिया, इसको गुणा कर दिया, ये तो कंप्लीट हो गया। अरे तो बेटा कंप्लीट हो गया, लेकिन कंप्लीट होने ये मैंने किया है, आप लोग करो उसको, तब पता चलेगा कि भाई इजी तो है लेकिन अपने को आ रहा है या नहीं आ रहा। क्लियर है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यदि n सम है तो दिखलाइए n bracket n square plus twenty forty eight से डिविजिबल है, विभाज्य है। कितने से?
48 से, 48 से। करें स्टार्ट। करना क्या है, बस क्वेश्चन तो हो चुका है ये। कोई ऐसे सोच रहा होगा कि कहां हुआ क्वेश्चन, क्वेश्चन बस आंसर आ चुके हैं इसके। क्वेश्चन तो इस टाइप के क्वेश्चन तो देखते ही आंसर आ जाने चाहिए कि भाई हाँ विभाज्य है तो है। अरे प्रश्न में दिया हुआ तो बस गलत थोड़ा ही रहेगा वो, है? लेकिन कई बार गलत दे देता है ना, तो ध्यान आप ही को रखना है। तो भाई यहाँ पे देखो, अब यदि एन विभाज्य है, सॉरी एन सम है, तो हमारे पास में क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, n bracket n square plus twenty. तो एन बराबर सबसे पहले मान लो टू एम मान लिया। अब एन की जगह टू एम रख दो, सबसे पहले यहाँ पे रखा तो ये कितना हो जाएगा two m bracket two m का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी हो गया ट्वेंटी। अब देखो यहाँ पे, यहां से सॉरी ये भाई देखो टू एम का स्क्वायर है प्लस ट्वेंटी, तो ये कितना हो जाएगा two m bracket two m का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा ये four m square plus twenty, ये हो गया टू एम। तो यहां से कॉमन कितना आ रहा है, कॉमन आ रहा है चार, तो चार कॉमन ले लिए, चार कॉमन ले लूंगा तो ये कितना हो जाएगा एट एम, और यहाँ पे कितना रहा m square plus five, five रहा क्या या सिक्स रहा, फाइव रहा, ट्वेंटी है ना यहाँ पे, चलो ठीक है फिर। तो अब देखो आप, ये है एट एम ब्रैकेट के बाहर, यहाँ पे एम स्क्वायर प्लस फाइव है, तो इसमें देखना आप एम स्क्वायर प्लस वन और सॉरी प्लस वन मत करो, माइनस वन करो और प्लस सिक्स, क्या मैं इसको ये लिख सकता हूं? अब ये पूछने की बात है कि यहाँ पे मैंने इसको इस रूप में क्यों लिखा भाई, है ना? तो बिल्कुल सही बात है कि माइनस वन और प्लस छह क्यों किया, तो ये दिमाग तो अब आपको ही लगाना पड़ेगा कि यहाँ पे देखो आठ आया हुआ है और एम स्क्वायर माइनस वन करेंगे तो उसके दो टुकड़े हो जाएंगे, दो टुकड़े कौन कौन से हो जाएंगे, एम प्लस वन और एम माइनस वन, और यहाँ पे क्या हुआ दिया है, एम दिया हुआ है हमें। तो अब देखना एक तो एट एम और सिक्स ये गुणा हो जाएंगे तो अड़तालीस हो जाएंगे, और इधर से ये तीन का फैक्टोरियल हो जाएगा तो कितने हो जाएंगे, छह हो जाएंगे, और छह को आठ से गुणा करेंगे तो अड़तालीस हो जाएंगे। हो रहे हैं ना? अरे बस यही आपको दिमाग लगाना है, दिमाग इसमें बस एक ही जगह लगाना है कि टुकड़े कौन कौन से पदों में करने हैं, किन किन पदों में टुकड़े करने हैं, और यहां पे यदि आपने टुकड़े सही कर दिए तो क्वेश्चन यहीं पे हल हो जाएगा। एम स्क्वायर प्लस फाइव है तो m square minus one plus six मैंने इसीलिए किया क्योंकि एम स्क्वायर माइनस वन, अब देखना है यहाँ पे आप इसको मैं ये लिख सकता हूं eight m, eight m square, m square minus one plus eight m six.
हल कर लो भले इसको, वापस वही आने वाले हैं, एक ही बात है ये, इनको बस अलग अलग टुकड़े किए। तो यहाँ पे देखना आप, eight m m square minus one, ये कितना हो जाएगा एट एम और m plus one m minus one plus eight m और ये हो गए सिक्स। क्लियर है इतना? तो अब देखो इस रूप, इसको मैं क्या लिख सकता हूं, एट को बाहर रहने दो, ये हो जाएगा m minus one m m plus one. ठीक उसी प्रकार से ये है एम अड़तालीस एम। क्या अभी तक कोई कंफ्यूजन है? कंफ्यूजन है तो अभी बता दो भाई, क्योंकि बाद में ये क्वेश्चन हल करने वाला है ही नहीं, और मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई कंफ्यूजन होगा। यदि कंफ्यूजन है ना तो फिर भाई कंफ्यूजन रहने वाला है, उसका कोई समाधान नहीं। चलो फिर भी मैं बताता हूं कि अब देखो इसमें मेरा ये लिखने का उद्देश्य यही था कि मैंने इसको देखो क्रमागत संख्या के रूप में मैं ले आया इसको, क्या आ गया क्रमागत संख्या के रूप में m minus one m m plus one है या नहीं है? अरे m minus one m से एक कम हो गया, फिर उसके अंदर एक जोड़ा तो m रह गया, और उसके बाद में m plus one, तो तीन क्रमागत पूर्णांकों का योग कितना होता है फैक्टोरियल थ्री। तो फैक्टोरियल थ्री जब है तो यहां पे कितना हो जाएगा ये एट, सिक्स इंटू एट कितना हो जाएगा, हम कोई सिक्स इंटू एट कितने हो जाएंगे भाई, अरे ये है एम थ्री का फैक्टोरियल प्लस अड़तालीस एम, ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा तीन का फैक्टोरियल, तीन का फैक्टोरियल का मान तो पता है ना आपको। अब ऐसे नहीं कि भाई मैं ये बताऊंगा तीन का फैक्टोरियल बेटा तीन इंटू दो इंटू एक होता है, लेकिन चलो मैंने बता दिया है ना। तो इसका फैक्टोरियल तीन होता है तो उसकी एक एक संख्या कम करते रहो और इसका फैक्टोरियल निकालो तो कितना हो जाएगा, छह हो जाएगा। क्लियर है इतना? तो यहाँ पे देखो आप ये कितने हो जाएंगे अड़तालीस, इसको है मैंने एक स्मॉल के मान लिया प्लस ये हो गया अड़तालीस एम, सेम सेम दोनों संख्या में। अब पता ही आपको क्या लिखूंगा मैं, एम अड़तालीस, एम से ये अड़तालीस से विभाज्य है, या फिर इसको एक स्टेप ये लिख दो अड़तालीस के प्लस एम और उसके बाद में अड़तालीस एम अड़तालीस दिया गया मान अड़तालीस से विभाज्य है, और मान क्या दिया हुआ था, ये रहा मान एन, एन का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी जो कि अड़तालीस से विभाज्य है। क्या विभाज्य हो गया भाई, हो गया ना? तो बस यही इसके आंसर है, लिख दो आंसर। इस तरह से निकालना आंसर, चुटकियों में निकल रहे हैं, क्वेश्चन को देखा नहीं कि आंसर आए नहीं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे, धन्यवाद, बाय बाय।